Hey guys, welcome back to another video TradeNvest. आज के वीडियो से हम शुरुआत करने वाले हैं एक बैक टेस्टिंग की सीरीज की। सो, इस सीरीज में हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप की स्ट्रेटजीज को backtest करेंगे। सो, काफ़ी मज़ा आने वाला है इस सीरीज में और I hope आपको ये सीरीज पसंद आएगी। सो, शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Let's start this video. So guys, हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं जुगाड़ ट्रेडर का। इस जुगाड़ ट्रेडर एक लाइब्रेरी है जो हमको हेल्प करती है ज़ीरोधा को एक्सेस करने में without using any API. Okay, तो हम फ्री में ज़ीरोधा से डेटा कैसे ले सकते हैं उसके लिए हम यूज़ करेंगे जुगाड़ ट्रेडर का। सो गाइस, उसको कैसे इंस्टॉल करना है वो मैं आपको लिंक दे दूंगा जुगाड़ ट्रेडर का, तो वहाँ से आप देख के उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। पिप इंस्टॉल जुगाड़ ट्रेडर करेंगे तो आपका इंस्टॉल हो जाएगा। ओके, उसके बाद उसमें लॉगिन कैसे करना है वो भी हम लोग आज ही समझ लेंगे। सो गाइस, यहाँ पे आपको सिंपली इंस्टॉल करने के बाद सिंपली उसको इंपोर्ट करना है from Jugaad trader import Zerodha import P Y O T P, क्योंकि लॉगिन करने के लिए आपको टी ओ टी पी की ज़रूरत पड़ेगी। Pandas T A and pandas date time and date time और टाइम डेल्टा। ओके, ये सब चीज़ें हमने ज़रूरत पड़ेगी तो हमने इंस्टॉल कर ली है। उसके बाद हमें यहाँ पे हमारी क्रेडेंशियल्स की एक फ़ाइल बना लेनी है। आप ना भी बनाए या तो यहाँ पे डायरेक्टली आप यूज़र आईडी पुट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, जैसे मेरी यूज़र आईडी है जे वाई फाइव ऐसे, तो आप कुछ भी यूज़र आईडी यहाँ पे इस तरीके से पुट कर सकते हो। ओके, तो सिंपली आपको क्या करना है, विथ ओपन, उसके बाद लाइंस को हमने स्प्लिट कर दिया। सिंपली काइट यूज़र आईडी हमारी लाइन ज़ीरो पर, लाइन वन पर हमारी पासवर्ड, और उसके बाद JSON response kite dot login step one, और वहाँ पे हमको दो तरह का रिस्पॉन्स मिलता है। तो सिंपली हमने जुगाड़ ट्रेडर में से देख के इसको कर लिया है। यहाँ पे ज़्यादा दिमाग लगाने जैसा कुछ नहीं है, सो ये स्टेप को स्किप कर दें। ओके, इसको सिंपली क्या करना है, इसको हमने रन किया। ओके, ये रन हो चुका है। उसके बाद हमने इसको भी रन कर लिया। उसके बाद हमें यहाँ पे काइट डॉट होल्डिंग्स, होल्डिंग्स को जैसे हम इसको रन करेंगे तो हमें आज की मेरी जो भी होल्डिंग्स है वो मुझे दिख जाएगी। तो काइट डॉट ऑर्डर्स को भी अगर हम रन करते हैं मान लीजिए, तो आज के जो भी ऑर्डर्स होंगे वो भी मुझे दिखेंगे। तो आज का मेरा कोई ऑर्डर है नहीं, मैं ज़ीरोधा यूज़ करता नहीं हूँ तो ऑर्डर कुछ है नहीं हमारे पास। ओके, अदरवाइज़ यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं जिसका हम यूज़ कर सकते हैं। ओके गाइज, तो इस तरीके से हमें पता चलेगा कि हमारा लॉगिन हुआ है या नहीं हुआ। आप इसको सिंपली जेसन रिस्पॉन्स को प्रिंट भी करवा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे प्रिंट नहीं करवा रहा हूँ। आप लोग को कोड, कोड प्रोवाइड करवा दूंगा जिससे आप लोग डायरेक्टली इसको यूज़ कर लीजिएगा। ओके, सिंपली उसके बाद हमें यहाँ पे ज़ीरोधा का एपीआई का एक्सेस मिलता है, वैसा का वैसा एक्सेस हमको मिल जाएगा। तो सिंपली हम क्या करेंगे, N S C equal to kite dot instrument, N S C, जो भी एन एस सी जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो सब हमको मिल जाएंगे। यहाँ पे जैसे मैं इसको रन करूंगा तो आप लोग को देखेंगे कि यहाँ पे सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट हमारे पास आ गए हैं। जैसे मैं ये देखिए सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट 5072 इंस्ट्रूमेंट हमको एन एस सी से मिल गए। ओके, तो अभी हमको इसकी ज़रूरत नहीं है तो इसको हटा देते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट टोकन का फंक्शन डिफाइन करा है जो हमको सिंबल में टोकन देगा, यानी कि जो सिंबल ट्रेडिंग सिंबल के करस्पॉन्डिंग जो टोकन होगा उसकी वैल्यू हमें इस फंक्शन से मिलेगी और उस टोकन के करस्पॉन्डिंग हमें हिस्टोरिकल डेटा कैसे मिलेगा, क्योंकि ज़ेरोधा में मिनट डेटा के लिए एक लिमिट है 60 डे का, तो 60 डे का लिमिट को हमें ओवरकम करने के लिए यहाँ पे हमने इस लूप का इस्तेमाल किया है। तो इस लोग को, इसको भी आप लोग समझ लीजिएगा, हम फिनवाजिया में इस तरह का काम कर चुके हैं। So return data frame return करेगा हमको। उसके बाद हमें यहाँ पे जैसे मैंने डेटा निकाला है निफ्टी 50 supertrend की स्ट्रेटजी हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करने वाले हैं आज। तो डेटा निकाला हमने, हिस्टोरिकल डेटा निफ्टी 50 और डे वाइज का डेटा निकाला है। तो यहाँ पे मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पे मैं 15 मिनट्स का डेटा निकालता हूँ, ओके। और मुझे चाहिए 15 मिनट्स का 2021 का डेटा चाहिए, ओके। 2021 से 2023 तक का डेटा चाहिए, ओके। मैं इसको रन करूँगा, ओके। इसको हमने रन नहीं किया, सॉरी, ओके, मिनट्स नहीं, सॉरी मिनट होगा यहाँ पे। तो डेटा हमको इस तरीके से मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे कितना अच्छे तरीके से डेटा हमको मिला है, ओके। तो ये चीज़ हमको फिनवाजिया में नहीं मिलती, इसलिए हमने फिनवाजिया का यूज़ नहीं किया है, यहाँ पे हमने जुगाड़ ट्रेडर का यूज़ किया है, ओके गाइस। सो अब हमने यहाँ पे डेटा ट्रू बनाया, डेटा फ्रेम में कन्वर्ट करके, उसके बाद कॉलम को रीनेम किया, सिंपली supertrend कैलकुलेट किया, T A dot super trend high low, ये चीज ये चीज़ मैं पिछले वीडियो में दिखा चुका हूँ, तो आप लोग वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा शून्य ए पी आई का। उसके बाद supertrend को रीनेम किया सिग्नल और supertrend से। उसके बाद डेटा ट्रू को हमने यहाँ पे दोनों ही डेटा फ्रेम को एक डेटा में लाया सिंपली। उसके बाद यहाँ पे इंडेक्स सेट किया, इंडेक्स को सेट करने के बाद सॉर्ट किया, सॉर्ट करने के बाद हमने यहाँ पे जो भी दूसरी सारी वैल्यूज़ थी उनको फ्लॉट में कन्वर्ट किया और सिंपली जो हमारा डेट टाइम था, जो हमारा डेट टाइम था उसको डेट टाइम में कन्वर्ट किया, ओके। तो यहाँ पे हमें यहाँ पे P D dot set option, यानी कि जितना हमको देखना हो उतना तो टेल में हम देख लेते हैं। हमने कहाँ तक का 30/12/2022 तक का डेटा है, तो ऑलरेडी हमने यहाँ पे 30/12/2022 तक का ही डेटा मिलेगा, क्योंकि एक तारीख को और थर्टी फर्स्ट को तो छुट्टी थी, ओके। सो यहाँ पे हमने ये चीज़ कर दी, ओके। तो डेटा हमारे पास है, सिग्नल हमको मिल रहा है माइनस वन और प्लस वन कब मिलेगा, तो जब हमारा supertrend लॉन्ग होगा, ओके। अभी शॉर्ट है तो हमें माइनस वन मिल रहा है, ओके। अब हमें क्या करना है, तो अब हम यूज़ करेंगे यहाँ पे back testing dot P Y. आप लोग back testing dot P Y के बारे में अगर नहीं जानते हैं तो हम देख लेते हैं एक बार। बैक टेस्टिंग ये एक लाइब्रेरी है backtest करने के लिए आपके strategies को, इंडिकेटर बेस्ड जो भी स्ट्रैटेजी है आपके वो सारे हम यहाँ पे backtest कर सकते हैं। काफ़ी पावरफुल लाइब्रेरी है, तो हम इसी का यूज़ करने वाले हैं हमारे सारे वीडियोस में। सो इस तरीके से आप यहाँ पे इसके डॉक्यूमेंटेशन को भी एक्सेस कर सकते हो। आप लोग को लिंक दे दूंगा तो आप लोग और भी देख लीजिएगा, इसको इंस्टॉल कैसे करना है उस वो भी सारी चीज़ें आपको गिटहब पेज पर मिल जाएगी, ओके।
सिंपली मैंने इंस्टॉल किया है pip install backtesting dot P Y okay उससे हमने इंपोर्ट किया बैक टेस्टिंग से backtest और स्ट्रेटजी ओके और बैक टेस्टिंग डॉट लाइब्रेरी से हमें इंपोर्ट किया क्रॉस ओवर तो क्रॉस ओवर की तो हमें ज़रूरत नहीं है क्रॉस ओवर वाली स्ट्रेटजी इस वीडियो के सेकंड पार्ट में आएगी, इस सीरीज़ के सेकंड पार्ट में आएगी ओके सिंपली हमने यहाँ पे डिफाइन की एक क्लास सिग्नल स्ट्रेटजी यानी कि हमारी जो स्ट्रेटजी है उसमें सिग्नल है तो हमने इसका नाम रख दिया सिग्नल स्ट्रेटजी उसके बाद इस चीज़ को आपको एज इट इज़ रखना है, उसके बाद हमको जो भी काम लेना है वो हम यहाँ से लेंगे ओके तो अभी हमें क्या है करंट सिग्नल क्या है? तो हमारा self dot data dot signal minus one candle पे जो सिग्नल होगा वो हमारा करंट सिग्नल है ओके तो करंट सिग्नल किस डेटा से आएगा? तो यहाँ पे हमें इस डेटा को डिफाइन करना है डेटा ट्रू तो जैसे ही हम यहाँ पे डेटा ट्रू डालेंगे तो हमारा इसमें जो भी चीज़ होगी वो हमारी डेटा में फीड हो जाएगी ओके तो सिंपली हमने यही किया, करंट सिग्नल डिफाइन कर लिया। सिंपली हमने यहाँ पे S L stop loss define किया हुआ है, लेकिन हम इसका यूज़ अभी नहीं करेंगे। उसके बाद हमने क्या किया, current signal minus one, okay. If self dot position, अगर हमारी स्ट्रैटेजी अगर ऑलरेडी पोजीशन में होगी तो ये क्या करेगा, चेक करेगा कि सिग्नल आपका माइनस वन है कि नहीं। हम ओनली हम लॉन्ग ओनली स्ट्रेटजी अभी देख रहे हैं, शॉर्ट नहीं कर रहे, ओके। तो self dot position is long, तो उस पोजीशंस को क्लोज कर देगा, ओके। उसके बाद अदरवाइज अगर कोई भी सिग्नल नहीं हुआ, कोई भी पोजीशन नहीं हुई, तो ये एल्स में जाएगा और इसको यहाँ पे current signal equal equal to one हुआ तो ये क्या करेगा, सेल्फ डॉट बाय। लेकिन बाय में अभी हम स्टॉप लॉस नहीं लगा रहे हैं, ऑलरेडी हम लॉन्ग ओनली स्ट्रेटजी कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे सिर्फ 50 लॉट साइज के साथ में एंटर करेंगे। सिंपली यहाँ पे एक्सक्लूसिव ऑर्डर्स को आपको ट्रू कर देना है। कमीशन हमने पॉइंट जीरो जीरो वन रखा है, अगर आप ज़्यादा रखेंगे तो आपके स्लिपेजेस भी ऐड हो जाएंगे, ओके। तो आपको उसके बाद बी टी इक्वल टू ये चीज़ भी आपको back testing dot P Y में मिलेगी, मैं आपको कोड प्रोवाइड करवा दूंगा। Stats equal to B T dot run और बी टी डॉट प्लॉट। उसके बाद हमें यहाँ पे प्रिंट करना है स्टेट्स को, और स्टेट्स में हमारे जो भी ट्रेड्स हुए हैं वो भी हमको देखने हैं, ओके। तो जैसे ही मैं इसको रन करूंगा, अभी हमारा डेटा हमने ऑलरेडी डिफाइन कर दिया है, data true is not defined, इसको सॉरी हमने रन नहीं किया, ओके रन कर लिया हमने, तो ओके ये हमारा डेटा ट्रू है और उसको हमने अभी रन किया, ओके। सो क्या हो गया, हमें एरर मिल रहा है यहाँ पे, length does not match length of index one. Okay, यहाँ पे हमारी जो कैंडल स्टिक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा हो रही है, तो एक्चुअली हमें कैंडल स्टिक्स को कम करना पड़ेगा, तो डेटा को थोड़ा हमको यहाँ पे एक साल का backtest करते हैं, ओके। 15 मिनट्स के कैंडल्स काफ़ी ज़्यादा हो गए, तो हम एक साल का backtest करते हैं यहाँ पे। उसके बाद हम यहाँ पे इसको डेटा ट्रू को भी रन कर देते हैं, इसको भी रन करते हैं, और अब इसको रन करेंगे तो ये हमारा रन हो जाएगा। ऑलरेडी आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से कुछ हमारी स्ट्रैटेजी बनी है। रिटर्न जो हमारे को मिला है उसमें हमें मिला है 11% का रिटर्न। पिछले साल में सिर्फ 11% में हमने लॉन्ग ओनली में 11% का रिटर्न बनाया, ओके। सिमिलरली हमको यहाँ पे जो हमारी एनुअल रिटर्न है, बाय एंड होल्ड का रिटर्न जो है वो 3% का है।
एनुअल टेन परसेंट का है। उसके बाद हमारा शार्प रेशो, बेस्ट ट्रेड हमारा विन रेट 44% का, बेस्ट ट्रेड हमारा 4% का, वर्स्ट ट्रेड हमारा माइनस थ्री परसेंट। यहाँ पे आप देख सकते हैं कब कब इसने ट्रेड लिया है, कहाँ एंट्री थी, कहाँ एग्जिट थी, कहाँ पीएनएल, कितना पीएनएल था, कितना रिटर्न था, वो भी सब कुछ आप देख चुक देख सकते हो। ओके, सो ये तो कुछ हो गया इस तरीके से। लेकिन अब हम स्ट्रेटजी को हम थोड़ा चेंज करते हैं। ओके, हम क्या करते हैं कि हम लॉन्ग तो एंटर करेंगे करेंगे, शॉर्ट भी एंटर करेंगे। ओके, तो सिंपली मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सेल्फ डॉट सेल कर देता हूँ एंड then इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। ओके, सिमिलरली अगर हमारी स्ट्रेटजी लॉन्ग हुई तो हम क्या करेंगे, पोजीशंस क्लोज करके उसके बाद हम एग्जिट करके उसके बाद हम यहाँ पे बाई कर लेंगे। Okay, similarly self dot buy, similarly minus one हुआ तो सेल्फ डॉट सेल और सेल में size equal to fifty. Okay, let's run this. तो अभी देखते हैं इसका स्टैट्स कैसा आता है। तो देखिए यहाँ पे इसने मैक्सिमम रिटर्न I think कितना दिया होगा। सो, इसने मैक्स रिटर्न दिया है 23% का, एनुअल रिटर्न पिछले साल का 23% का रिटर्न है इसका, शार्प रेशो है one percent, one point one four का। सिमिलरली इस तरीके से स्ट्रैटेजी काफ़ी बेटर तो नहीं है, I think max drawdown भी 9% का है, तो I don't think कि कुछ अच्छी स्ट्रैटेजी है ये। और ड्रॉडाउन देख सकते हैं आप, दो अगस्त 2022 से शुरू हुआ है, जो अभी तक ड्रॉडाउन में है, तो इतना लंबा ड्रॉडाउन तो कोई भी हैंडल नहीं कर सकता। So this is not a good strategy to follow. तो अब क्या करते हैं, अब let's go to one hour time frame. Okay, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, 60 मिनट्स कर देते हैं। ओके, 60 मिनट्स, और उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे डेटा को बीस, 2020 से ले लेते हैं। ओके, पिछले 3 साल का backtest. सो डेटा हमारा जैसे ही आएगा, ओके डेटा आ चुका है, डेटा ये भी बन गया। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1415 से 1515 यानी कि डेटा हमारा पिछले एक तीन साल का आ चुका है। ओके, तो यहाँ पे हमने लॉन्ग शॉर्ट देख लिया ऑलरेडी। तो अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, ओके तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमको मिला है 160% का रिटर्न पिछले 3 सालों में। ओके, जो आपके 1 लाख जो आपने इन्वेस्ट किए थे, 10 लाख जो आपके इन्वेस्ट किए थे, वो आपके हो चुके हैं 16 लाख। ओके, उसके बाद रिटर्न का जो परसेंटेज है वो आपका है 60%। यहाँ पे हम एग्जिट तभी कर रहे हैं जब सिग्नल चेंज हो रहा है। ओके, किसी तरह का स्टॉप लॉस हम यूज़ नहीं कर रहे। ओके, और एनुअल रिटर्न जो है आपका 17% का है पिछले 3 सालों का। ओके, तो पिछले 3 सालों का रिटर्न काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो ड्रॉ डाउन देख सकते हैं आप यहाँ पे, ड्रॉ डाउन जो है वो कितना बड़ा पोजीशन है। तो यहाँ पे मैक्स ड्रॉ डाउन डेज भी देखेंगे तो 366 डेज, यानी कि पूरे एक साल तक ज़ीरो रिटर्न्स। तो ऐसी स्ट्रेटजी काम करने का कोई मतलब नहीं है। माइनस थर्टी थ्री परसेंट का ड्रॉ डाउन, इतना बड़ा ड्रॉ डाउन कोई भी हैंडल नहीं कर सकता।
So not a good strategy to follow ये भी। तो यहाँ पे क्या करते हैं, अब हम अब सिग्नल को चेंज कर देते हैं, लॉन्ग ओनली करेंगे, शॉर्ट नहीं करेंगे। ओके, तो ये हो गया हमारा। और यहाँ पे हम शॉर्ट नहीं कर रहे तो सेल्फ डॉट सेल भी नहीं करेंगे, सिर्फ बाई करेंगे। अगर सिग्नल वन हुआ तो बाई करेंगे और अगर माइनस वन हुआ तो पोजीशंस क्लोज कर देंगे। सिमिलरली फिर से अगर सिग्नल वन हुआ तो बाई करेंगे। तो let's run this. So here we go. यहाँ पे हमें मिल रहा है 137% का रिटर्न। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे प्रॉफिटेबल ट्रेड्स, ये हमारे लूजिंग ट्रेड्स हैं। और इसमें भी आप देख सकते हैं जहाँ पे हमारे कोई प्रॉफिटेबल ट्रेड्स हैं वो हमको कुछ इस तरीके से दिखेंगे और जो लूजिंग ट्रेड हैं वो कुछ इस रेड तरीके से दिखेंगे। तो यहाँ पे हमें मिला है 37% का रिटर्न। उसके बाद हमारा ड्रॉ डाउन देखिए कितना कम हो गया, माइनस इलेवन परसेंट का ड्रॉ डाउन हो गया माइनस थर्टी थ्री परसेंट से। ओके, लेकिन जो ड्रॉ डाउन का ड्यूरेशन है वो टू वन नाइन डेज अभी भी है, एटलीस्ट दो से तीन महीने का हो तो फिर भी चलता है। लेकिन ट्रेंड फॉलोइंग स्ट्रैटेजी में यही होता है गाइज, ड्रॉ डाउन लंबा चलता है। और मैं जानता हूँ एक ट्रेडर को जिनका पूरा साल पिछले साल ड्रॉ डाउन में गया है, लेकिन उनके रिटर्न्स काफ़ी अच्छे हैं। सो supertrend की स्ट्रैटेजी को एक बार यहीं पे स्टॉप करते हैं इस वीडियो को, क्योंकि काफ़ी लंबा हो गया है। नेक्स्ट पार्ट में इसी वीडियो का आएगा, उसमें हम लोग यहाँ पे एसएल यूज़ करेंगे। और एक भाई ने मुझे वी वेब के बारे में भी बताया कि आप वी वेब का यूज़ करो, तो वी वेब में भी सिंपली हमको यहाँ पे वी वेब ऐड करके उसका भी सिग्नल लेके दोनों सिग्नल अगर हम प्लस कर दें तो टू होगा, और दोनों सिग्नल अगर नेगेटिव होंगे तो माइनस टू होगा। तो यह यानी कि प्लस टू हुआ तब हम एंट्री करेंगे और माइनस टू हुआ तब हम शॉर्ट सेल करेंगे। ओके, और सिमिलरली दोनों में से कोई भी एक भी सिग्नल अगर चेंज हुआ तो हम एग्जिट कर लेंगे। मान लीजिए शॉर्ट में supertrend वन पे अगर हमने लॉन्ग किया, लेकिन उसी टाइम पे हमारा वी वेब माइनस वन है तो उस टाइम हम लॉन्ग नहीं करेंगे। ओके, टू टू हुआ दोनों में, दोनों में वन हुआ तो हम लोग एंट्री करेंगे, और वी वेब से अगर नीचे क्लोजिंग देता है तो सिग्नल माइनस वन हो जाएगा। तो जैसे ही सिग्नल माइनस वन हुआ हम लोग एग्जिट कर लेंगे। ओके, तो कुछ इस तरीके से आपको स्ट्रैटेजी बनानी है, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे ये सभी। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।